जो संजू तिरपाती हट्या कांड़ उसके ग्राउंड जीरो पे हम खड़े हैं आई आपको बताते हैं सिलसिलेवार किस तरीके से इस घटना को अंजाम दिया गया और किस तरीके से अपराधिया आया फरार हुए आप देख सकते हैं यहां पे अभी भी कांच के टुक्रे जो अपराधी है जो बदमास है फायदा उठाते हुए उनको गोली मार कर निकल गये गोली मारी गई और इस घटना को अन्याम दिया गया आप देख सकते हैं कि इस तरफ से संजू तिरपाठी सक्री तरफ से इधर से उनकी कार आती है और एक गाड़ी इस तरफ से इस तरफ से और यहां पर उनकी गाड़ी को घेर लिया जाता है और घेरने के बाद जैसे ही वो यहां ब्रेकर के पास पहुंचते हैं आप पहुंचते हैं इधर से एक और कार निकलती है देखें कि दंग से स्पीट कि स्पीट कम हो गई गाड़ी के तो इसका बदमास्तों ने भरपूर फाइदा उठाया है और उनको गोलिमे की संजू तिरपाथी जो है उनकी हत्या के लगता है कि उनको अंधेशा था इसलिए उनहोंने घर जाने के पहले उन्जी सीचार कुंचे परिज़नों से बात हुई तो उनका कहना है कि तिरपाथी जी ने बताया था कि बैकपैक कर ल कि मेरी हत्य हो सकती है इसलिए ओ घर जा रहे थे घर के बाद पता उनकी आगे की प्लानिंग उनकी हत्य हो गई इस बारे मां जानकारी नहीं मिल पाई थी इस हादसे से उनके परिजन जो हैं सहमें हुए हैं और किसी भी तरीके से मीडिया के सामने आकर अपना जबान नहीं ख आते हैं अभी आपको बता दे कि बुल देखेंगे कि पूल है यह आपको बता दे कि यह रोर जो है फ्लाइओर क्यांके ऐस परकार का कोई CCTV केमरा नहीं लगा है हमने यहां पर परचेक्ष दर्सियों से भी बात करने की कोशिजिस की किस हत्या के बारे में किसी ने कुछ देखा हो तो सभी कहना है कि हम यहां पर मौजूद नहीं थे पुलिस अधिक अधिक चक महोदय से बात हुई है तो उनका कहना है कि तप्तीस जारी है जल्द ही आरोपी गिरफ्त में होंगे भूंगेली जीरव विलोसिल पाठक के साथ मैं फिर अचन समय निव्ज थाने में खड़ें यहां पर आपको देख सकते हैं आपको बता दे कि यहां पर एसेस्टी मेडम जो है पारूल माथूर ओभी पहुच हुई है और सगन जांच इस मामले की की जा रही है अभी तक आरोपी लेकिन जहां तक हमें जानकारी मिली की पहुच से दूर है जिसकी जांच चल रही है और आला धिकारी इस पर लगातार नजर बनाए हुए आए हम इनकी गारी को बताते हैं आपको किस तरीके से गारी में थे कौन सी गारी थी जिसमें ये संजुतिर पाठी जी मौजूद थे और उ नहीं कि गारी है और बताते हैं आपको यह देखे जो स्कार का सिसा है जो गोली मारी गई है बदमासों के दवारा खुनियों के द्वारा तो एक कार का सीसा टूड़ गया है यहां पर देखिए कून के सीटे भी जो है गारी में आपको दिखाई देंगे कुछ समान भी उन् जो प्रदेश में चर्चा चल रही है, सबसे बड़ी बात यह है कि जो महामंत्री सब्द जो लिखा है, जीला कांग्रेस कमेटी, इस मामले पे लेके जो कांग्रेस के मुख्य परवत्ता है, सुसील आनंद सुकला, उन्होंने साफ इंकार किया है कि वे कांग्रेस के किसी भूम रहे हैं गाडियों में, और महामंत्री लिखा हुआ है, और लगातार चल रहे हैं, लेकिन किसी ने भी इस पर ध्यान नहीं दिया, पुलिस कभी कहना है कि उनका कांग्रेस से कोई संबंद नहीं था, लेकिन खुली आम घूमना, जीला कांग्रेस कमेटी लिखकर यह क पूर्व नेतब परतिपक्ष धरमलाल कौसीक ने इसे इस मामले को लेकर जंगल राज करार दिया है, उन्होंने कहा है कि छेत्र में और प्रदेश में पूरे जंगल राज कायम है, वहीं कांग्रेस भाजपा आमने सामने नजार आ रहे हैं, वहीं कांग्रेस का कायना है कि इस मौत इधाद से इस गोले कान को लेकर भाजपा किसी परकार की राजनिती ना करे। एक लावारिस गाड़ी आज मौनिंग में रिपोर्ट हुई थी ये नीले रंकी बलेनो गाड़ी है पुरानी गाड़ी है और कोडी गाओं में इसको तस्दीक के लिए थाना लाया गया है और इसके गाड़ी मालिक और अन्य चीजों की भी परताय की जा रही है जिसे कि कुछ प्रत्यक्ष दर्शियों ने ये जानकारी दी थी कि एक बुकार भी शायद संभावेत रूप से इस खटना करम में इन्वार्ट थी और कूरी तरह से तस्दीक करने के लिए इस गाड़ी को ठाना लाके आगरिम का रहती जाए जाए और इंवेस्टिकेशन है संदेई कि अब तक कुछ पता चुपार्टी के अभी तक पकड़ नहीं हो पाई है वो घटना समय से ही फरार है और उसको भी प्लिश दराश रही है इस मामले में लगातार बिलास्पूर एससपी है जी जो है पारूल मातूर लगातार नजार बनाए हुई है जहां तक हमें जानकार चल रही है और जल्दी मामले का खुलासा होगा वहीं इस मामले में जो संदिक्द है कपिल तिरपाठी संजु तिरपाठी के भाई वह अभी तक लापता है और उनका अभी तक तलास की पूलिस के द्वारा किया जा रहा है और एससपी पारूल मातूर का कहना है कि जल्दी उन्हें भी हिरासत में लेकर ले लिया जाएगा और पुछ तच किया जाएगा तभी इस मामले का खुलासा हो पाएगा